Hello friends, स्वागत है आपका Mylo Family channel में। मैं हूं गुंजन। pregnancy किट में दिखने वाली दो पिंक लाइंस किसी भी कपल के लिए खुशखबरी लेकर आती हैं, लेकिन अगर यही किट बेहद हल्की पिंक लाइन शो करे तो इसे क्या समझा जाए? लेकिन उससे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि आप उन 10 लकी विनर्स में से एक हो सकते हैं जो हर फ्राइडे 500 रुपए का वाउचर जीतते हैं। आपको बस इस वीडियो को अंत तक देखना है और उस शब्द को कमेंट सेक्शन में मेंशन करना है जो आपको वीडियो में मिलता है। वाउचर रिडीम करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें और Mylo App को डाउनलोड करें। आज के इस वीडियो में हम इसी विषय पर डिटेल में बात करेंगे। वैसे अगर आप फैमिली प्लानिंग के बारे में सोच रहे हैं या फिर pregnancy के खूबसूरत सफर में है या फिर अगर आप एक नन्ही सी जान को ऑलरेडी जन्म दे चुके हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से Mylo App को जरूर डाउनलोड करें। Mylo App पर आप फ्री में कई सारे इंपॉर्टेंट टूल्स को एक्सेस कर सकते हैं और एक्सपर्ट से बातचीत भी कर सकते हैं। इसके अलावा भी Mylo App पर बहुत कुछ है। प्रेगनेंसी किट की हल्की गुलाबी लाइन कई कपल्स के कंसर्न का कारण बन जाती है और इसे देखकर वो ये नहीं समझ पाते कि pregnancy कंफर्म हुई है या फिर नहीं। ऐसा क्यों होता है ये जानने के लिए आइए सबसे पहले प्रेगनेंसी टेस्ट किट के मैकेनिज्म को समझते हैं। Understanding a pregnancy test kit. सभी तरह के pregnancy test kit pregnant women की यूरिन सैंपल में HCG hormone को डिटेक्ट करके pregnancy को पता लगाती है। HCG hormone body में केवल pregnancy के दौरान ही बनता है और अगर टेस्ट किट इसे डिटेक्ट करता है तो इसका मतलब है एक confirmed pregnancy. Interpretation of pregnancy test results. जब आप टेस्ट किट में अपना मॉर्निंग यूरिन सैंपल डालते हैं तो दो लाइंस डिस्प्ले होती हैं। इसमें से एक होती है कंट्रोल लाइन और दूसरी होती है test line. Control line ये इंश्योर करती है कि आपका टेस्ट वैलिड है, फिर चाहे pregnancy हो या फिर ना हो। टेस्ट लाइन, और जब आपको कंट्रोल लाइन से अलग एक और बोल्ड dark line दिखाई दे तो ये टेस्ट के पॉजिटिव रिजल्ट को इंडिकेट करती है, जिसका मतलब है कि आप प्रेग्नेंट हैं। Understanding a faint pink line. अब बात करते हैं फेंट पिंक लाइन की, जो सबसे ज्यादा कंफ्यूज करती है। तो आपके लिए गुड न्यूज ये है कि ये दूसरी वाली लाइन चाहे जितनी भी हल्की हो, टेस्ट के पॉजिटिव रिजल्ट को ही इंडिकेट करती है। False positives and negatives. Pregnancy test kit का एक और पहलू ये भी है कि कभी-कभी ये फॉल्स पॉजिटिव या फिर नेगेटिव रिजल्ट भी दिखा सकता है। हालांकि ऐसा बहुत कम होता है, लेकिन जहां फॉल्स पॉजिटिव्स के कारण कुछ खास तरह के मेडिसिन्स का सेवन या फिर मेडिकल कंडीशंस हो सकती हैं, तो वहीं समय से पहले ही टेस्ट करने की जल्दबाजी में आपको फॉल्स नेगेटिव्स मिल सकते हैं। इसलिए जरूरी है कि आप टेस्ट करते हुए टाइमिंग का ध्यान जरूर रखें। वीडियो में आगे हम आपको बताएंगे pregnancy कंफर्म होने के बावजूद भी ये दूसरी लाइन हल्की गुलाबी क्यों दिखती है। Factors affecting line intensity. इस पिंक लाइन की इंटेंसिटी में कमी आने के कई फैक्टर्स हो जाते हैं, जैसे कि समय से पहले टेस्ट किट का इस्तेमाल करना, यूरिन का डाइल्यूटेड होना और इम्प्लांटेशन के आसपास टेस्ट किट का यूज करना। ये कुछ ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से ये दूसरी लाइन लाइट पिंक दिखाई देती है। What should you do next?
अर्ली pregnancy स्टेज में HCG levels लगातार बढ़ते रहते हैं और इसलिए हल्की गुलाबी लाइन आने पर आपको रिपीट टेस्ट करना होगा। टेस्ट किट का रिजल्ट दोबारा कंफर्म करने के लिए आप कुछ दिन वेट करें और फिर से इसे रिपीट करें। बढ़े हुए HCG levels के साथ टेस्ट रिपीट करने पर दूसरी लाइन डार्क पिंक दिखने लगेगी। हालांकि अगर आप इंतजार नहीं करना चाहते तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके HCG blood test भी करवा सकते हैं। तो आप टेस्ट किट में फेंट पिंक लाइन को देखकर निराश ना हो, क्योंकि हल्की गुलाबी लाइन भी खुशखबरी का साइन हो सकती है। याद रखें, दूसरी लाइन का दिखाई देना, फिर चाहे वो जितनी भी हल्की हो, HCG की प्रेजेंस को इंडिकेट करता है, जिसका मतलब है pregnancy कंफर्म है। So be happy and ready for your journey of motherhood. उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा है तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। कमेंट करके अपने विचार बताएं और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को जरूर शेयर करें। साथ ही सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि समय समय पर आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें। नमस्कार।